आज मैं इस वीडियो में परसेंटेज से जुड़े हुए कुछ कोशन ले रहा है और सक्सेसिव परसेंटेज में क्रमागत व्रिधी हो या कमी हो उस पर कोशन ले रहा है कि परसेंटेज के पहले भी मैंने परसेंटेज पर एक वीडियो दे रखा है आप चाहें तो उसे भी फॉलो कर लेंगे और उससे अलग एक कुशन ले रहा है जैसे मैंमwen जे आपके पास सो रुपे हैं आप उसमें जजैजी अटरस परसें ब्रिधी हो गया तो 110 हो गया कि एक कमी हो गया आप Quando ले इसे फॉलो करते हुए हमें सॉल्व करना चाहिए तो चलते हैं इस फे दो कोशन लेते हैं और बिना रफ कि उब बना सकते हैं तो जदी हम आप संद दे दे तो और भी टेक्षिनिक मिल जाएगा आपको चलिए फास्ट कोशन लेते हैं किसी व्यक्ति के आए में पिछले तीन वर्सों के दोरान पिछले तीन वर्सों के दोरान करमसा बीस परसेंट की ब्रीधी कॉमा दस परतिसत की ब्रीधी एब दस परतिसत की कमी हो जाए कमी हो जाए तो इन तीन वर्सों में इन तीन वर्सों में उसके आए में कितने परतिसत की ब्रीधी या कमी होगी इसके ऑप्सन भी दे रहते हैं पहला ऑप्सन सेवेंटीन पॉइंट परसेंट की ब्रीधी देखे ब्रीधी को अल्वेज प्लस में मानना है कमी को माइनस में मानना है चलिए सेकेंड ऑप्सन नाइटीन एट नाइटीन पॉइंट परसेंट की ब्रीधी थार ओप्सन एटीन पॉइंट नाइट परसेंट की ब्रीधी पॉइंट ओप्सन नमर चार एटीन पॉइंट परसेंट की ब्रीधी डूकित है आए तो इनका चार जो भी आए हो तो अपने आप में क्या हो गया 100 परसेंट जैसे हम ने बोला कि 100 परसेंट में जदी ब्रीधी हो गया तो 100 प्लस बोलْ देंगे कमी हो गया तो 100 माइनस बोल देंगे तो सिंपुल वेसे आप इससे सॉल्व कर सकते हैं देखें detail में solve करके बता देते हैं और option से आप कैसे कर सकते हैं detail में solution जदी करना हो तो इपने आप में tricks ही है काने के लिए detail है एक क्लाइन में आप लिख सकते हैं और ऑप्सन दिया हुआ है तो बिना लिखे हुए कैसे कर सकते हैं उस पर हम लोग डिसकस कर लेंगे कि कुछा हुआ है कि कितने परतिसत की ब्रीधिया कमी हो जाएगी जैसे मालिये 100 रुपया है 10% बढ़ गया तो 110 हुआ तो बढ़ा तो 10 है 10 परसें बढ़ा तो फिर 100 घटा लेंगे 110 से सो घटा लेंगे तो दस परसें बढ़ गया यानि लास्ट में हमें 100 फिर घटा लेना चाहिए तो देखिए आप मालीजे कि आपके पास 100 रुपया है कि पहले कितने ब्रीदी हो गई कि 20 परसेंट की ब्रीदी क्या है तो 100 के जगपे अब हो गया 120 चलिए जानबुज के डिटेल में लिख देते हैं 100 प्लस 20 हो गया फिर 100 कर लिए फिर कितना है 10 परसेंट की ब्रीदी जो 100 था वो अब हो गया 110 100 प्लस 10 बाई हंडिर 10 परसेंट की कमी तो 100 माइनस 10 कर लेंगे अब 200 और यह तो इतना बढ़ घटके न हो गया लेकिन बढ़ा कितना या घटा कितना तो माइनस फिट 100 कर लेंगे एक बेसिक अंसेट हो गया तो यहां तो हम लोग तीन साल का ही बात किये ना तीन साल क्या पचासों साल हो जाए यह सक्सेसिव के रूप में लगातार के रूप में आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं बहुत सिंपल सा है तो देखिए इसको जदी हम सॉल्व करके लिखते भी सो गुने एक सो बीस बटा सो हंदे टेन वाई सो गुने नाइंटी वाई सो माइनस हंदे देखिए इसको अब सॉल्व करने में समय भी लगेगा हमें जदी गुना उना करना चाहें तो कर सकते हैं चलिए सोसे यह सो काड़ दिये यह सो में दो जीरो ठोल दिये और इससे एक जीरो इसका काड़ लिए तो अब देखिए युस दस उनुसको मत काटिएगा बटा में दस रहने से पाइदा एक क्या है रिजल्ट में एक दिस्मल दे दे लिए और कुछ नहीं कि तो देखिए 12 को 12 से करते 132 132 को 9 से करेंगे 132 गुने 9 कोई बड़ी वात नहीं है तो 132 गुने 9 तो 9 दुना ठारा अत्यर नमा 117 और 10 हांसिल है देखिए 12 गुने गारा 132 हो गया ना अत्यर नमा 117 करेंगे 132 गुने 9 करना है तो देखिए 9 दुना ठारा हासिल एक नौ तिया 27 एक अठाइस हासिल दो नौ एक नौ दो 11 और बटा में 10 पॉइंट एक कर दीजेगा यहां पर माइनस सो क्या बच गया 18 पॉइंट अब चुकि रिजल्ट प्लस में आया तो आप इतना क्या लिखेगा इतना परसेंट ब्रीधी ना यह एंसर हो गया लेकिन यहां तो रफ करने लगे गुना करने में भी जानबुज क्या हमको लगा कि समय लग रहा है तो इतना भी नहीं करना है बाप करना क्या है डारेट कैसे एंसर दे सकते थे देखिए डारेक्ट एंसर देने के लिए विदाउट रफ जदी हम लिख दें विदाउट रफ देखिए यहां पर सो में वन जिरो जिरो करेंगे तो क्या होगा वन लिख भी सकते नहीं भी यह देखिए 120 हुआ 120 में एक और दो जिरो जोड़ेंगे तो तीन हो जागा एक सो दस में दो हो जागा यह 9 हो जागा और फिर माइनस वन हो जागा तो देखिए कितना हो गया 9 का गुना तो ऑल्वेज 9 होता है न तो माइनस वन बरावर आठ हो गया तो अंकों का योग आठ चाहिए अंकों का योग आठ चाहिए देखते हैं एक साथ आठ आठ शोल्ला यानि साथ हो गया यह एक नौद दस आठ अठारा और एक आठ मिलके ECT 9 हो गया तो यह नहीं होगा यह नहीं हुआ एक आठ नौआ नौ antisिकальных इन स्याहिए तो नौ इभी नहीं हुआ हम को आठ चाहिए था यह मैच कर रहा है हो गया कि देखें फिर से जदी किसी को लग रहा हो कि यह 3 कहां से लिखें तो 120 करेंगे तो 120 हो गया कि 120 के अंकों को जोड़ेंगे ना तो 1 प्लस 2 प्लस 0 तो कितना हो जागा थिरी हो जागा तो वही थिरी लिखें आप विदाउट रॉफ आप ऑप्सन वेज्ट को सन है चुकि ओनलाइन सुरी ऑप्जेक्टिव एक्जामनेशन की त्यारी कर रहा है तो इसमें रॉफ की जववत नहीं भी पड़ेगी ऐसे भी डीट अब डारेक्ट बनाने का कोशिस करेंगे किसी सहर की जन संख्या पिछले चार वर्स पूर्व पिछले चार वर्स पूर्व आठ हजार थी असी अजार थी इन चार वर्सों में चार वर्सों में प्रती वर्स क्रमसा थास परसेंट की व्रीधी तीस परसेंट की कमीेव 20 परसेंट की कमी तथा 40 परसेंट की 40 परसेंट की व्रीधी की दर्ज की गई हो तो बर्तमान में उस सहर की जनसंख्या कितनी होगी चलिए ऑप्सन भी दे देते हैं 6, 8, 9, 9, 2 भॉप्सन B 6, 8, 9, 8, 4 और आप्शन सी शीक्स एट नाइन एट टू सेग्स सेवेन नाइन नाइन टू देखिए बिना रफ किये हुए जदी बनाना हो तो आप्शन बेस्ट आप बना ले सकते हैं ऐसे डिटेल के लिए तो जैसे अभी हमने बात की ना उसी तरह से डिटेल हम लीगित देते हैं लेकिन आप्शन वेस्ट भी बना के आपको बता देते हैं देखिए डिटेल तो आप सॉल्व जब करेंगे डिटेल में सॉल्व करेंगे तो हंडेट परसेंट अपने आप में जो है वो कितना असी है जनसंख्या जो है वो लिख लीजिए चार वर्सों में प्रती वर्स करामसा दस परसेंट की ब्रीधी यानि 110 बटा 100 हो गया ब्रीधी है तो 100 प्लस करना है न तो 10 परसेंट बढ़ गया 100 से तो 110 बटा 100 हो गया फिर 30 परसेंट की कमी यानि 70 परसेंट के ब्रावर हो गया फिर 20 परसेंट की कमी तो 80 परसेंट के ब्रावर हो गया और 40 परसेंट की ब्रीधी तो 140 परसेंट के ब्रावर हो गया अब कुस्तन में ध्यान देना उस सहर की कितना गया या घट कितना गया तो फिर माइनस 80,000 लिख लेतें ठीक है लेकिन ऐसा नहीं पुछा गया बढ़के या घटके कितना हो गया यह पुछा गया है इसलिए माइनस इसमें 80,000 लिखने की जवबत नहीं देखिए इसे solve करने में तो समय लग जाएगा तो एक चीज पहली वार जदी हम लोग बना रहे हो इस कुस्तन को इस तरह के गुना उना को तो आप कार्णली फिर से पिछले क्लास में हमने डिसकस किया था कि गुना उना के ताद चार बातों पर ध्यान दीजेगा एक तो इकायंग पर ध्यान दीजेगा दूसी वातें सबसे लेफ्ट में कौन सा अंक होना चाहिए उसको आस्पेक्ट कर सकते हैं तिसी वाते थी कि गुना उना करने पर और रिजल्टेंट में कितने अंक में इंसर आएंगे कितने अंकों में सो था और फूर्थ पॉफ उसकर और धार अब है राजकुका है तो सबसें एत्हाब कर सकते हैं तो चलिए जदींга हम तीन में तो इकाई दो है, एक में इकाई फोर है, तो क्या इकाई दो आना चाहिए या फोर आना चाहिए, तो देखिए आठ को जदी हम एक से करेंगे तो आठ हुआ, फिर साथ से करेंगे तो आठ सता, आठ सते 56 हो गया, 6 को फिर 8 से करेंगे तो 8 6, 48 8 हो गया, 8 को फिर 4 से करेंगे तो 8 उका 32 तो हमें 2 चाहिए आप कहें कि इस अब 0 गड़ छोड़ दिये किसी में 0 नहीं है तो काय के लिए आप 0 के चिंता कर रहा है तो हमें क्या चाहिए था 2 चाहिए तो यह तो गलत हो गया निस्सित रूप से है ना देखें डीटेल में तो आप 120 को काट गूर करके करी लिजेगा लेकिन फिर इसे बिना रफ की हुए रफ के बगएर बिना रफ आप कैसे करेंगे इस पर डिस्कस कर रहा है तो एकाई क्या होना चाहिए अब एक चीज बताईए अंकों के योग से क्या होना चाहिए अंकों के योग अंकों के योग से क्या होना चाहिए देखें यहां पर 80,000 है तो अंक 800 जोड़ेंगे तो आठी होगा गुने एक एक मिलके कितना हुआ दो हो गया गुने साथ देखें दो किसको लिखें 11 को और फिर आठ और फिर एक और चार मिलके चोड़े को लिखें है पांच लिख दिया है अब फिर से देखिए 8 को 2 से गुना करेंगे तो 16 16 को फिर आप चाहें 60 में 1 और 6 मिल के कितना हो गया 7 7 को फिर 7 से कर लिजेगा 49 49 मिल के 13 यानि 4 4 को फिर 8 से करेंगे 8 चुका 32 यानि 5 5 को 5 से करेंगे तो 25 यानि 7 तो यहाँ पर अंकों का योग योगा 7 हो जाएगा देखिए आप सिंपली 8 गुने 2 गुने 7 गुने 8 गुने 5 करने में समय बरवाद करेंगे न तो सौट में आप कीजे 8 गुने 2 सोला ब्रावर एक प्लट 6 ब्रावर साथ फिर 7 गुने 7 कर लिजे इसी तरह करते जाएंगे तो फिर देखिए अगें 7 गुने 7 49 49 का होगया 4 है ना 8 पचे 40 यह भी जदी है 8 पचे 40 तो कितना 4 है और 4 को 4 से करेंगे तो कितना होगया 16 यानि 7 तो अंकों का योग 7 चाहिए तो देखिए इसमें से 7 कोन दे रहा है यह C, D में से 7 कोन दे रहा है तो देखिए 6, 8, 14 अदो 16 9 को तो 0 मान लेंगे तो यह आपको 7 दे रहा है इसके अंकों का योग 7 आ रहा है देखिए 6, 8, 14 9, 23 9, 32 2, 34 यानि 3 प्लस 4 बराबर यह 7 दे रहा है चलिए C ओप्सन चेक कर लेते हैं 6, 8, 14, 9, 23 8, 31, 2, 33 6, 8 ऐसे जोड लेंगे न आप तो 33 हो गया नि 6 हो गया हमको यह 6 नहीं चाहिए था क्या चाहिए था? 7 चाहिए था इसको भी आप करेंगे तो 6 प्लस 7 प्लस 9 प्लस 9 प्लस 2 तो 6, 7, 13 9 को 0 मान लिजेगा 13, 2, 15 15 यानि 6 ऐसे भी आप कर लिजेगा 9 को छोड दीजे 9 को छोड दीजे 7, 2, 9 को छोड दीजे बच गया कितना 6? कुई कर सकते हैं कोई वरी बात नहीं अंकों के जो को मिंटे नखीगा तो हमें 7 चाहिए था तो option केवाल ए दे रहा है तो हमने डीटेल में भी लेक्ष लिया है गुना करने का सौख होगा तो करते रहिएगा लेकिन नौक्री नहीं निकल पाएगा वैसे नौक्री निकालना है ना तो अदर वेर्ट से भी आपको सिखना पड़ेगा चलते हैं आज हमने सक्सेसिप परसेंटेज के ताद दो कोशन लेके बता दिया बहुत इंपोर्टेंट चीज़ दे रखें है आम तोड़ पे इस पैटरन पे एक नएक कोशन अधिकतर कंप्रिशन एक्जाम में रहते ही रहते है आप सभी से मेरा फिर से आग रहे है कि मेरे चैनल को ग्यानुसर सर्विस क्लासेस के चैनल को लाइक करें सेर करें और जदी आपने अभी तक सब्सक्राइब में किया है तो काइनली सब्सक्राइब करें थैंक्यू